Hello friends, I am Dr. Neelam Avtar Singh, homeopathy consultant. आज हम बात करेंगे depression की। depression क्या होता है, इसके क्या कारण है और इसको कैसे ठीक किया जा सकता है। depression एक उदासी की बीमारी है। इसमें पेशेंट बहुत उदास रहता है, बहुत ज़्यादा उदास, किसी काम में इंटरेस्ट ना होना, कोई इनिशिएटिव ना लेना, सोशल लाइफ से कट ऑफ हो जाना और बिल्कुल हैप्पीनेस नहीं होनी, खुश ना होना। लेकिन सबसे बड़ा फ़र्क तब पड़ता है जब उसका हर चीज़ में जो इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है और उसकी डे टू डे लाइफ में उस पर असर होने लग जाता है इस depression का, तब उसको कहते हैं कि इसको depression हो गया है। मैंने जो अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में देखा है कि depression कभी भी एवरेज मानसिकता वाले लोगों को नहीं होता। ये हमेशा उन लोगों को होता है जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं और बहुत ज़्यादा जो इंटेलिजेंट होते हैं, जो बहुत ज़्यादा हर चीज़ को बारीकी से देखते हैं, ये उन लोगों को ज़्यादा होता है। ऐसा नहीं कि depression बड़ों को होता है, ये छोटों को या बड़ी उम्र वाले लोगों को भी होता है। सबके कारण अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन depression किसी भी एज के लोगों को हो सकता है। बच्चों में ये कैसे देखने को मिलता है कि बच्चों का स्कूल जाने का इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, बच्चे स्कूल नहीं जाना चाहते, उनका पढ़ाई में इंटरेस्ट ख़त्म हो जाता है, वो बच्चों के साथ खेलते नहीं हैं, बाहर जाना बंद कर देते हैं, सोशल लाइफ से कट ऑफ हो जाते हैं और साथ के साथ घर में इरिटेट होना, गुस्सा आना, चीज़ उठा के फेंक देना, तोड़ देना, इस तरह के एंगर टैंट्रम्स थ्रो करना, ये सब कुछ बच्चों में पाया जाता है। स्कूल में उनकी परफॉर्मेंस पुअर हो जाती है, अच्छी तरह से पढ़ाई नहीं करते, अकेले अकेले रहना, किसी से बात नहीं करना, ये सब कुछ बच्चों में पाया जाता है। अब हम बात करेंगे कि इसके क्या कारण हैं। जैसे लाखों ही पर्सनैलिटीज़ हैं, लाखों ही तरह के लोग हैं, सो सबके अलग-अलग कारण भी लाखों तरह के हैं, क्योंकि हर एक के घर के सर्कमस्टेंसेस डिफरेंट हैं, हर का एनवायरनमेंट डिफरेंट है, हर का रहने का तरीका, रहने की जगह, सब कुछ डिफरेंट है। सो इस तरह हर, हर एक की लाइफ में बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जिनकी वजह से उनको depression हो सकता है।
सबसे पहला कारण जो depression में माना गया है वो है किसी को, किसी अपने को खो देना, डेथ। किसी अपने भाई बहन, स्पाउस को, हस्बैंड वाइफ, किसी बहुत प्यारे मित्र को या किसी भी ऐसे इंसान को खो देना जिनसे उसको, पेशेंट को बहुत ज़्यादा प्यार था और इस खोने की वजह से वो सालों के साल depression में जा सकता है। ये चीज़ उस पर इतनी हावी हो जाती है कि वो बहुत सालों तक ये सब कुछ नहीं भूल पाता। अपने बच्चों को खो देना, ये सब कुछ एक सबसे बड़ा कारण है डेथ। इससे अगला कारण है घर में लड़ाई झगड़े, कॉन्फ्लिक्ट होने। बहुत बार देखा है कि जॉइंट फैमिलीज़ हैं, जॉइंट फैमिलीज़ में सभी के विचार नहीं मिल सकते। जो लोग अच्छी तरह से एडजस्ट करना जानते हैं, जो पेशेंट्स एडजस्ट करना अच्छी तरह से समझ लेते हैं कि कैसे एडजस्ट करना है, वो तो इन बीमारियों से बच जाते हैं। लेकिन जो लोग एडजस्ट नहीं कर पाते, जैसे सपोज़ करो किसी की नई नई शादी हुई है और वो लड़की एक नए घर में, एक नए परिवार में, एक नए माहौल में आई है, एडजस्टमेंट दोनों तरफ से होती है। घर वालों को भी एडजस्टमेंट करनी पड़ती है, हस्बैंड को भी करनी पड़ती है और जो नई आई दुल्हन है उसको भी करनी पड़ती है। लेकिन कई बार ऐसा नहीं होता। एडजस्टमेंट की वजह से लड़की को कई प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है और लड़की को depression हो सकता है। या घर में किसी, किसी भी चीज़ को लेके कोई कॉन्फ्लिक्ट है, काम करने की वजह से, कोई जॉब की वजह से, कोई पैसों को लेके, सो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिनकी वजह से घर में लड़ाई झगड़े बढ़ते हैं और उन लड़ाई झगड़ों में कोई ना कोई एक ऐसा घर में जीव होता है, एक ऐसा सदस्य होता है जो depression का शिकार हो सकता है। ये अकेले घर में नहीं, बाहर फ्रेंड्स के साथ कोई झगड़ा हो गया, कोई बहुत ज़्यादा बड़ा मैटर हो गया, कोई रिलेटिव्स में आपस में झगड़ा हो गया, कोई जैसे कई बार फैमिलीज़ में डिवीज़न होती है तो किसी को लगता है कि मेरे साथ धोखा हुआ है, मुझे जो मिलना चाहिए था वो नहीं मिला, या मेरे दूसरे सिबलिंग को ज़्यादा मिला है, दूसरे भाई बहन को ज़्यादा मिला है, तो इन वजह से भी हमने देखा है कि पेशेंट्स को depression हो जाता है। अगला रीज़न बनता है कि ज़िंदगी में कोई ऐसी घटना या कोई ऐसी दुर्घटना जो पेशेंट के मन पे बहुत ज़्यादा असर डाल गई, उससे भी पेशेंट को depression हो सकता है।
अगली बात आती है अब्यूज़ की। This can be physical abuse, sexual, emotional, बहुत तरह का अब्यूज़ होता है पेशेंट के साथ। उसकी बात समझी नहीं जाती, उसके साथ अच्छी तरह से ट्रीट नहीं किया जाता उसको। जैसे कॉन्फ्लिक्ट्स की बात ही हुई है कि जब घर में इकट्ठे लोग सदस्य कुछ रहते हैं और उनमें नहीं बनती आपस में, उसकी वजह से जब एक बंदे को सहना पड़ जाता है और बाकी के सब लोग उसके अगेंस्ट हो जाते हैं और उसको तंग करते हैं, तब वो पेशेंट depression में जा सकता है। इससे अगला रीज़न नेक्स्ट आता है बिज़नेस का। बहुत सारे लोग बिज़नेस स्टार्ट करते हैं, कई लोग तो अच्छा बिज़नेस चला लेते हैं, लेकिन कई लोग बिज़नेस में फ़ेल हो जाते हैं या उनका बिज़नेस जितना वो चाहते हैं उस ढंग से नहीं चल पाता, तो इस वजह से भी depression हो जाता है, क्योंकि उन्होंने जब भी कोई बड़ा बिज़नेस किया है, चाहे छोटा भी हो, तो जब भी कोई बिज़नेस किया उसमें कुछ लोन्स ले लेते हैं, कुछ लोगों से अपने फ्रेंड से पैसे पकड़ लेते हैं, लेकिन वो दे नहीं पाते, तो इस वजह से वो depression में चले जाते हैं कि इतना सिर के ऊपर कर्जा हो गया है। तो this is also one of the reason के बिज़नेस में फ़ेल हो जाना या बिज़नेस अच्छी तरह से चल ना पाना। इसका अगला रीज़न ये भी है कि एक बंदा बहुत ज़्यादा एम्बिशियस होता है, उसके मन में बहुत ज़्यादा एम्बिशंस होते हैं कि मैं बड़ा होके ये करूँगा, ये बनूँगा। बहुत बड़े बड़े सपने होते हैं, किसी का आईएएस बनने का सपना, किसी का आईपीएस बनने का सपना, या किसी इंडस्ट्री के सीईओ बनने का सपना। लेकिन जब वो सपने टूट जाते हैं, जब वो सपने आपको आपके पूरे नहीं होते, तब भी पेशेंट गोज़ इनटू depression कि उसने इतने सपने देखे थे लेकिन उनमें से सपना पूरा नहीं होता। इसका अगला रीज़न डिसअपॉइंटमेंट इन लव। आप किसी से प्यार करते हो, बहुत ज़्यादा प्यार करते हो और आपको आगे से वैसा रिस्पॉन्स नहीं मिलता, तो भी patient goes into disappointment and depression. या किसी वजह से आपकी लड़ाई झगड़ा हो गया किसी तरह से, आपकी किसी ने इंसल्ट कर दी, बेइज्जती कर दी, आपकी बहुत ज़्यादा ह्यूमिलेशन हुई, तो इस वजह से भी बहुत सारे लोग depression में चले जाते हैं। आजकल के कोरोना के टाइम में बहुत सारे पेशेंट DEPRESSION का शिकार हुए। उनमें से कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने, जिनके बच्चे बाहर गए हैं, वो यहाँ पर अकेले हैं पेरेंट्स, या जिनके पेरेंट्स कहीं बाहर गए हैं, बच्चे अकेले हैं, वो छः छः आठ आठ महीने एक दूसरे को मिल नहीं पाए, कोई सोशल गैदरिंग नहीं कर पाए, कोई सोशल एक्टिविटी नहीं हो पाई, क्योंकि सब के सब लोग कोरोना की वजह से सबको अंदर बैठना पड़ गया, सब अंदर बंद होके रह गए। तो ये भी एक बहुत बड़ा रीज़न बना कि कोई किसी को मिल नहीं पाया, कोई गेट टुगेदर्स नहीं कर सके बच्चे, या पेरेंट्स से मिल नहीं सके, और ज़िंदगी जहाँ थी वहाँ की वहाँ थम के रह गई। सो कोरोना ने भी बहुत सारे लोगों को जो DEPRESSION दिया है, ये भी बहुत बड़ा एक आज का इश्यू है। कभी-कभी किसी पेशेंट की नौकरी चली जाती है, या इस कोरोना में बहुत सारे लोगों की नौकरी गई, इतनी बड़ी-बड़ी कंपनी थी जिन्होंने ले ऑफ कर दिया और बहुत सारे लोगों की नौकरी चली गई, उनके पास बिजनेस उनका ख़त्म हो गया, पैसा ख़त्म हो गया। This also led to depression in many people. Depression का एक और बहुत बड़ा कारण है अकेलापन। अकेलापन जैसे बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं, जैसे हम बच्चों की या पेरेंट्स की बात ही करते हैं। आजकल हमारे Punjab में ख़ास करके क्या है कि बच्चे पढ़ाई के लिए Punjab छोड़ के बाहर के देशों में, ऑस्ट्रेलिया में, कनाडा में, अमेरिका में और देशों में जाते हैं, जिसकी वजह से उनके पेरेंट्स अकेले रह जाते हैं। और पेरेंट्स जब अकेले रह जाते हैं तो वो भी DEPRESSION का शिकार होते हैं। मेरे पास बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स आते हैं कि बच्चे तो हैं नहीं, अब हम तो अकेले हैं, दोनों हस्बैंड वाइफ घर में अकेले हैं और कोई काम करने को कुछ नहीं है। दो लोगों का क्या काम होता है घर में, रोज़ रूटीन का कोई इतना ज़्यादा होता नहीं है, दोनों में से कोई ना कोई बंदा DEPRESSION में चला जाता है। सो, ऐसे बहुत सारे कारण हैं। एक और रीज़न है, अगर किसी को घर में निगलेक्ट किया जाता है, अगर किसी को घर में किसी की पूछताछ नहीं है, क्योंकि अक्सर DEPRESSION वाले पेशेंट्स का ये होता है कि मुझे कोई पूछता नहीं है, तो ये भी एक कारण है जिस वजह से वो लोग DEPRESSION में चले जाते हैं। क्या आपको मालूम है कि 30 से 70% जो सुसाइड के केसेस हैं उनमें सबसे बड़ा कारण DEPRESSION है। 30 to 70% of patients of depression commit suicide. अब हम बात करेंगे कि DEPRESSION के क्या-क्या सिम्टम्स होते हैं, कैसे पहचानेंगे कि इसको DEPRESSION है।
वैसे तो कोई भी मानसिक बीमारी वाला पेशेंट कभी भी अपने आप को बीमार नहीं समझता और बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो depression में खास करके दवाई नहीं लेना चाहते। उनको लगता ही नहीं है कि वो बीमार है, उनको लगता है कि कुछ नहीं, मुझे कुछ नहीं हुआ, तो उनको दवाई ज़रूर लेनी चाहिए। अब हम बात करेंगे सिम्टम्स की कि क्या सिम्टम्स होते हैं। सबसे पहला सिम्टम है sadness, उदासी। पेशेंट उदास रहता है, बात बात पर रो पड़ना, उदास रहना, खुश ना रहना। उसको हमेशा अपने अंदर एक खालीपन सा लगता है, एक वैक्यूम लगता है, एक एम्प्टीनेस लगती है कि कुछ खाली खाली है। और हमेशा ये लगता है कि मेरी कोई वैल्यू नहीं है, वर्थलेसनेस, निग्लेक्ट, कि मेरा कोई, मुझे कोई पूछता नहीं है। उसको अपनी वैल्यू नहीं लगती कि मेरे, मेरी तो कोई वैल्यू है ही नहीं है। किसी चीज़ में उसको खुशी नहीं महसूस होती, रूटीन के जो काम है उनमें भी खुशी नहीं महसूस होती। हमेशा दिल करना कि पड़े रहें, लेटे रहें, कुछ नहीं करना। और इसके साथ साथ फ्रस्ट्रेशन, गुस्सा आना, खींच चढ़ना, बात बात पे रो पड़ना, नींद डिस्टर्ब हो जानी। इसमें दोनों तरह की नींद होती है, या तो नींद बहुत ज़्यादा आएगी या फिर नींद बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। और इसी तरह भूख का है, या तो depression के पेशेंट्स को बहुत ज़्यादा भूख लगेगी और उनमें मोटापा आता चला जाएगा, या फिर इनमें बिल्कुल भी भूख नहीं लगती, बिल्कुल पतले हो जाते हैं बिल्कुल, क्योंकि किसी चीज़ में इनका कोई इंटरेस्ट नहीं होता। और हमेशा खुद को ब्लेम करना कि मेरी वजह से ये सब कुछ हो गया, मेरी वजह से ये सब कुछ हो गया। डिसीजन नहीं ले पाना, इररेजोल्यूशन, इनडिसिसिव। सो ऐसे बहुत सारे ऐसे सिम्टम्स हैं जो depression के पेशेंट्स में पाए जाते हैं। और सबसे जो मेजर सिम्टम है, जब बहुत ज़्यादा depression बहुत ज़्यादा सिविरिटी में होता है, तो इसके, इसका सबसे बड़ा सिम्टम सुसाइड करने का पेशेंट सोचता है। इतना ज़्यादा उदास कि उसका दिल करता है कि अब तो मेरे जीने की कोई वजह नहीं है, मैं जी नहीं सकता, मुझे जीना नहीं चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे पेशेंट्स हैं जो इस स्टेज में जब बहुत सीवियर depression हो जाए, इस स्टेज में आके सुसाइड कमिट कर लेते हैं। और अदरवाइज़ भी जनरल टायर्डनेस, वीकनेस, थकावट, बॉडी एक्स, ओबेसिटी, ये सब चीज़ें इनमें depression वाले पेशेंट्स में ये सब सिम्टम्स पाए जाते हैं। लो एनर्जी लेवल, किसी चीज़ में प्लेजर नहीं, खुशी नहीं, फ्रस्ट्रेशन। सो ये सब जनरल depression के सिम्टम्स हैं जिनको समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि बहुत बार पेशेंट्स को पता ही नहीं लगता कि उनको depression है। तभी पता चलता है जब इनकी हालत बहुत ज़्यादा बदतर हो जाती है, बहुत ज़्यादा ख़राब हो जाती है। अब अगली बात आती है इसके TREATMENT की। इसके TREATMENT के दो पार्ट हैं। पहला तो मेडिसिन, दूसरा इसको पेशेंट को समझना और समझाना। होम्योपैथी में बहुत सारी ऐसी मेडिसिन्स हैं जिनसे हम पेशेंट्स को ठीक करते हैं, और मैंने अपने क्लिनिकल एक्सपीरियंस में देखा है कि जो लोग आकर हमको अपनी सारी रीज़न और सारा सब कुछ बताते हैं अपने बारे में, तो उनको कई बार देखा है कि एक ही बार की दवाई में उनको बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ जाता है। मेनी टाइम्स मुझे लगता है हंड्रेड्स ऑफ पेशेंट्स में मैंने ऐसा देखा है कि जब वो आके सब कुछ आपको बता देते हैं कि this was the reason, इस वजह से उनका वो उदास रहते हैं, उनको ये प्रॉब्लम हुई, तो अगर बेस्ट सेलेक्टेड उनको मेडिसिन मिल जाती है। मैं इस video में कुछ केसेस बताऊंगी जिनमें मैंने कारण को ढूंढकर उसके अकॉर्डिंगली दवाई दी और मरीज़ का जो आज का मेंटल मेकअप है, मेंटल सेटअप है, उस वजह से देख के दवाई दी, तो इनका बहुत अच्छी तरह से इलाज हो गया। सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि अंडरलाइंग कॉज जो है, जो उसका रीज़न है, उसको दूर करना। बहुत सारे केसेस हैं जैसे डेथ है, एक्सीडेंट है, लव डिसअपॉइंटमेंट है, या और भी कुछ ऐसे कारण हैं जिनको हम वापस नहीं कर सकते, जो कि रिवर्स नहीं हो सकते, लेकिन उनमें भी अगर घर का माहौल ठीक किया जाए और घर के सारे सदस्य ये जान लें कि हमने पेशेंट को ठीक करना है, तो वो उसकी पेशेंट की हेल्प कर सकते हैं। पेशेंट को उसको हमेशा लगता है कि मैं वर्थलेस है, मेरी कोई वैल्यू नहीं है, तो उसको ये एहसास करवाएं कि आपकी इस घर में बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। उसको हर बात में सपोर्ट करो। ये नहीं कि वो चुप करके पेशेंट बैठा है तो आप भी उसके साथ वैसा ही मिसबिहेव करो। नो, पेशेंट को कभी भी अकेला नहीं छोड़ना, उसको हमेशा सपोर्ट करना है हर चीज़ के लिए, उसको हमेशा समझाना है, उसको हमेशा बताना है कि सारी फैमिली उसके साथ है। दूसरी बात पेशेंट के लिए, पेशेंट को हमेशा खुद को बिज़ी रखना चाहिए, बहुत ज़्यादा बिज़ी, क्योंकि अगर आप खुद को बिज़ी रखोगे तभी आप ठीक हो सकते हो। अगर सारा दिन पड़े रहोगे, नो डाउट के ब्रेन में बहुत सारे ऐसे केमिकल्स हैं जिनकी वजह से ये प्रॉब्लम चाहे पेशेंट चाहे भी तो जल्दी जल्दी ठीक नहीं होती, लेकिन फिर भी अगर आप चाहो तो आप खुद को ठीक कर सकते हो। मेडिसिन भी साथ में चलेगी, लेकिन खुद को आप थोड़ा बदलना पड़ेगा आपको। जैसे आप गार्डनिंग कीजिए, आपको फूल पौधों से प्यार है, रोज़ सुबह उठ के अपने प्लांट्स देखिए, रोज़ सुबह उठ के उनको पानी दीजिए और ख़ुद मेंटेन कीजिए अपना गार्डन। दूसरी बात, आप कोई पेट रख सकते हो, कोई छोटा सा डॉग रख सकते हो, कोई कैट रख सकते हो, कोई भी ऐसा जानवर जो आपको बहुत प्यार करे, क्योंकि जानवरों को जितना हम प्यार करते हैं वो उससे ज़्यादा प्यार हमें देते हैं। तो आप एक पेट रखिए, आप उसके साथ बिज़ी हो जाएंगे, उसके साथ आपका टाइम निकलेगा। आप म्यूज़िक सुन सकते हैं, म्यूज़िक सुनिए, और वो चीज़ें चाहे म्यूज़िक रिलीजियस हो, चाहे आप किसी भी तरह के सॉन्ग्स हो, लेकिन उदास सॉन्ग्स नहीं सुनने कि और उदास हो जाओ। अच्छा म्यूज़िक सुनिए, अच्छे गाने सुनिए और खुद की इन्वॉल्वमेंट कीजिए। वॉक करना स्टार्ट करें, बाहर जाएं, थोड़ा बाहर निकलना शुरू करो, चाहे नहीं भी मन करता तब भी कोशिश करो। मुझे पता है कि बहुत सारे पेशेंट्स हैं जिनका बिल्कुल भी कुछ करने को मन नहीं करता, लेकिन फिर भी खुद को समझो और थोड़ा इन्वॉल्व करो खुद को, बिज़ी रखने की कोशिश करो। दवाई भी साथ देगी आप आपका, और आप खुद भी अपने आप को चेंज कर सकते हो ऐसे। नेक्स्ट video में मैं depression के कुछ केसेस बताऊंगी जिनमें depression होने वाले पेशेंट को बहुत जल्दी फ़र्क पड़ा और homeopathicmedicines, मैं दावा करती हूँ कि homeopathicmedicine से depression 100% ठीक होता है, क्योंकि मैंने बहुत सारे पेशेंट्स को ठीक किया है। और नेक्स्ट video में मैं कोशिश करूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा केसेस आपको बताऊं ताकि आपको पता चले कि डॉक्टर को जाके आपने क्या बताना है। Depression is a real and treatable disease. बीमारी है लेकिन इसको ट्रीट किया जा सकता है। सो, आज की video में इतना ही। नेक्स्ट video में हम बात करेंगे depression के कुछ पेशेंट्स की कि कैसे वो ठीक हुए। Thank you so much for watching this video and keep watching my videos.